Inverse trigonometric function काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है अपने करंट वैल्यू के लिए तो ठीक है, यानी चैप्टर टू में जितनी चीज़ें इसमें हम पढ़ रहे होंगे उसके लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, बट आगे कैलकुलस में भी इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। कैलकुलस चैप्टर फाइव से लेकर चैप्टर नाइन तक अगर मैं एनसीईआरटी की बात करूं तो कैलकुलस में थ्रू आउट द कैलकुलस आप देख रहे होंगे कई जगह पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या inverse trigonometric फंक्शन का यूज हो रहा होगा। अब जब इस चैप्टर की हम बात करेंगे यानी inverse trigonometric फंक्शन की, चैप्टर टू है एनसीईआरटी का, तो इसके बारे में स्टडी करने के लिए हमको क्लास इलेवेंथ से जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के वेरियस एस्पेक्ट्स हमने या तो पढ़े होंगे या पढ़कर भूल गए होंगे या पढ़े ही नहीं होंगे, तो उन सब चीज़ों को हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा। ठीक है, जैसे कि पहले ही मैंने कई बार कहा है कि जो इलेवेंथ की चीज़ें हैं वो इलेवेंथ में कर लेते हैं तो ट्वेल्थ में बेनिफिट में हम रहते हैं। अगर इलेवेंथ की चीज़ें हमको ट्वेल्थ में ज़रूरत पड़े और हमको आती ही नहीं है या भूल गए हैं तो फिर ट्वेल्थ में हमें एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। तो I hope कि हम एक्स्ट्रा काम करने के लिए आपका जब सपोर्ट चाहेंगे, यानी जब टाइम मुझे ज़्यादा लगेगा तो आप उसमें कोऑपरेट कर रहे होंगे। और आ, किसी भी टॉपिक में अगर आपको समझ में आ गया तो यस, समझ में नहीं आया तो नो, थोड़ा समझ में आया थोड़ा समझ में नहीं आया तो भी आपको नो बोलना है। समझ गए? ये नहीं कि थोड़ा समझ में आ गया तो ठीक है सर से बाद में पूछ लूँगा, तो बाद में क्यों, ऑन द स्पॉट ही आपको बोलना है। अगर आप ऑन द स्पॉट पूछ रहे हैं और मैं कह रहा हूँ एक सेकंड रुक जा, तो फिर चुप भी रहना है। एक सेकंड बहुत कम ड्यूरेशन होता है, तो ये नहीं कि आप टिक टिक करके हाँ सर बोल लूँ, तो ऐसे नहीं, ठीक है। तो थोड़ा सा मतलब पेशेंस के साथ आप चीज़ों को आ, समझें। तो आ, अब इस चैप्टर की जर्नी शुरू करने से पहले ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट कब करता है ये हमें सीखना पड़ेगा। बट बिफोर that हमें ये सीखना पड़ेगा कि किसी भी फंक्शन का इनवर्स कब एग्जिस्ट करता है। एक नॉर्मल फंक्शन अगर हमारे पास है, कोई भी फंक्शन अगर मैं सिंपली f बोल दूं तो उसका इनवर्स किस कंडीशन में एग्जिस्ट करेगा पहले हम ये सीखेंगे। उसी फंक्शन f में अगर हम अलग अलग टाइप के फंक्शन देखें जिनमें एक टाइप ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी है, जैसे और भी फंक्शंस होते हैं आपने पढ़े हुए हैं, लॉगरिथमिक फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन आपने सुना होगा इलेवेंथ में, है ना। तो ये भी अलग अलग वैरायटी ऑफ फंक्शन है। तो उसमें एक वैरायटी आती है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, जिसका एक स्पेशल चैप्टर भी हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है, चैप्टर थ्री। तो हम सबसे पहले ये देख रहे होंगे कि किसी फंक्शन f का इनवर्स एग्जिस्ट करने की क्या कंडीशन है। उसके बाद हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में देखेंगे कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के इनवर्स के एग्जिस्ट करने में क्या कंडीशन है और उसमें क्या प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम को दूर कैसे करेंगे। जब तक वो प्रॉब्लम दूर नहीं होगी तब तक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। जिस फंक्शन का, यानी जिस भी जैसे साइन फंक्शन है या टेन फंक्शन है, ये सब अलग अलग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, इनके इनवर्स अगर एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे तो उनके बारे में फिर हम स्टडी क्यों करेंगे।
लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमें स्टडी तो करनी है, मतलब इन सभी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का जो आपके पास टोटल सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, उन सबके इनवर्स को हमें एग्जिस्ट कराने की कंडीशन डेवलप करके सीखनी पड़ेगी और फिर जाके हम इस चैप्टर को पढ़ रहे होंगे। तो बेसिकली आज की क्लास में तो हम बस यही देख रहे होंगे कि कोई फंक्शन अगर है f तो उसका इनवर्स किस कंडीशन में आता है, और जब वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात हो रही होगी तो उसमें क्या क्या कंडीशंस बनती हैं, क्या क्या रुकावटें होती हैं, क्या क्या रुकावटों को दूर करने के तरीके होते हैं, इनवर्स आने में क्या क्या रुकावटें होती हैं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में। तो हम स्टार्ट करते हैं इन जनरल। जैसे अगर कोई फंक्शन f है, डिस्क्रिप्शन ज्यादा होंगी, आपको लिखना नहीं है, सुनना है, समझना है, ठीक है। कोई फंक्शन f है जो कि a से b में डिफाइंड है। I hope आप इतना समझते होंगे कि ये जो a है, अब मैंने कहा I hope आप इतना समझते होंगे, तो आप मन में ये सोच सकते हैं कि अरे यार मेरे को तो कुछ भी नहीं आता, तो मन में रखोगे तो फिर मुझे कुछ पता नहीं चलेगा, मैं जो बताऊंगा उतना ही सुनोगे। अगर आपको बिल्कुल नहीं पता है तो आप क्रिस्टल क्लियर रहें, वेट करें कि जो चीज़ आपको नहीं पता है वो बता रहा हूं कि नहीं, ठीक है। और उसमें अगर आपको हल्का फुल्का भी डाउट लगे कि हाँ थोड़ा सा मुझे पता था लेकिन मैं कंफ्यूज हूं, तो वहीं पर आप हैंड रेज करके पूछ सकते हो। तो यहां पर सेट ए और सेट बी जो होते हैं इनके स्पेशल नेम होते हैं। किसी फंक्शन एफ की हम बात कर रहे हैं जो कि ए से बी में डिफाइंड है, तो सेट ए को क्या बोलते हैं? डोमेन, यस और नो, सबको पता है। और सेट बी को क्या बोलते हैं? कोडोमेन। रेंज इसी में से आता है। इनफैक्ट मतलब बता रहा हूं, इसको मिटा दूंगा फिलहाल मैं क्योंकि अभी मुझे इसकी जरूरत नहीं है। जो रेंज होता है ना, ये कोडोमेन के इक्वल होता है या फिर कोडोमेन का सबसेट होता है। रेंज या तो कोडोमेन के इक्वल होगा या फिर इसका सबसेट होगा। तो फिलहाल मुझे इसकी जरूरत नहीं है, इसको मिटा रहा हूं, ठीक है। लेकिन ये बाद में आएगा, रेंज और कोडोमेन की हम बात कर रहे होंगे, अभी तो मैं हटा रहा हूं इसको। अब डोमेन का मतलब अगर आपको याद हो, कोई भी फंक्शन है इन जनरल, मैं आपको अगर बता दूं, कोई फंक्शन एफ एक्स मैंने लिख दिया one upon x minus three, इसमें हम x की कौन कौन सी वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो सभी रियल नंबर एक्सक्लूडिंग थ्री। तो जो भी x की वैल्यू फंक्शन में पुट की जा सकती है, ये जो गिवन फंक्शन मैंने लिखा, x की उन सभी वैल्यूज के कलेक्शन को हम डोमेन बोल रहे हैं। डोमेन यानी अगर मैं यहां पर सेट ए बोल देता इसको, तो डोमेन में से यानी सेट ए में से, अगर मैं इसको सेट ए मान लूं सपोज यहां पर, और इस फंक्शन को अगर हम y एज्यूम कर लें, नॉर्मली हम एफ एक्स को वाई मान लेते हैं अगर आपको याद हो तो, है ना। तो अब यहां पर अगर x की वैल्यू सेट ए में से ली जाए तो यहां पर हम पुट करेंगे x की वैल्यू को, तो एफ एक्स यानी y मिल रहा होगा हमें। बात समझ आ रही है मैंने क्या बोला? जब x की वैल्यू सेट ए में से आप पुट करेंगे कोई भी वैल्यू, जैसे one, two, minus one, one by four, बस थ्री पुट नहीं करना है, root five, pi, anything x की जगह पे पुट कर सकते हैं, ठीक है ना। डोमेन में से फंक्शन में पुट करो, एफ एक्स में पुट करो तो y की वैल्यू आएगी। Y की उन सभी वैल्यूज के कलेक्शन को क्या बोलते हैं? रेंज। यानी यहां पर जो भी y की वैल्यूज आ रही होंगी इनके कलेक्शन को ही हम क्या बोल रहे होते हैं? रेंज। तो इनके जैसे मैंने इसके हिसाब से बताया, तो जो y होगा वो b से बिलोंग करेगा कोडोमेन से। अब एग्जैक्टली उसका इक्वल कब होगा वो बाद में हम बात कर रहे होंगे इसके बारे में, अभी हम पॉज करेंगे। तो इतना अगर आपको समझ में आ गया हो कि हम किसी भी फंक्शन में डोमेन में से जब वैल्यू पुट करके डाल रहे होते हैं इन प्लेस ऑफ एक्स, तो हमें y की वैल्यू मिल रही होती है। तो y की वैल्यूज के कलेक्शन को हम रेंज बोल रहे होते हैं, मतलब जो आंसर आ रहा होता है, आउटपुट आ रहा होता है, उसको रेंज बोल रहे होते हैं। और जो इनपुट कर रहे होते हैं, मतलब अलग अलग टर्म्स यूज करूंगा मैं एक ही चीज के लिए, जैसे मैंने अब डोमेन बोल दिया, इनपुट बोल दिया, तो इसे क्या बोल सकते हो? आउटपुट बोल सकते हो रेंज को। आंसर बोल रहा था मैं भी कुछ देर पहले, आंसर या फिर आउटपुट, बात समझ रहे हैं? ठीक है। तो डेफिनेट आंसर आएगा y का x की उन सभी वैल्यूज के लिए जो कि डोमेन में से पुट की जा रही हैं, क्योंकि डोमेन तभी लिखा जाता है, डोमेन का जो भी आपका सेट बनता है वो तभी लिखा जाता है, x की उन वैल्यूज के लिए ही लिखा जाता है जो वैल्यूज फंक्शन में पुट करने पे फंक्शन एक डेफिनेट आंसर दे रहा हो। जैसे यहां पर मैं थ्री पुट क्यों नहीं कर सकता, x की जगह पे थ्री पुट करूंगा तो y डिफाइंड नहीं होगा, इसलिए हम डोमेन में थ्री पुट नहीं करेंगे क्योंकि उस समय x की जगह थ्री डालने पे y defined नहीं रहेगा, तो y यानी रेंज का एक डेफिनेट आंसर नहीं आएगा, तो डोमेन में थ्री भी नहीं आएगा। समझ रहे हो? ठीक है। तो हमें डोमेन और रेंज के बारे में समझ में आया। ओके, कुछ सिंबल्स हैं, ध्यान से सुनना। जैसे आपने मैट्रिक्स के बारे में पढ़ा, कोई मैट्रिक्स ए है, मैट्रिक्स ए का इनवर्स ऐसे पावर है माइनस लगा देते हैं। मैंने बताया था कि इसको हम नॉर्मली वन अपॉन ए तो बिल्कुल नहीं लिखते, मतलब ठीक है आप नंबर से कंपेयर करोगे, नंबर से, जैसे मान लो अगर मैं कहूँ फाइव की पावर माइनस वन तो इसको वन अपॉन फाइव लिख सकते हैं, बट ये मैट्रिक्स अलजेब्रा में ऐसा तो हम नहीं लिखते हैं। सिमिलरली जब फंक्शन का इनवर्स होता है तो उसको भी ऐसे दिखाते हैं जिसे हम वन अपॉन एफ नहीं लिखते हैं, याद रहेगा। तो इसके बारे में भी और बातें करनी है मुझे, आते हैं जरा। ये जो फंक्शन f है, अगर ये वन वन हो, अब वन वन का मतलब क्या है? वन वन फंक्शन, समझते हैं इसको ध्यान से। कोई भी फंक्शन है f ऑफ x, उसमें वेरिएबल x की जगह पे अगर मैं अल्फा पुट करूं, x की जगह पे अल्फा मतलब कोई भी नंबर उसकी डोमेन में से, ठीक है, तो मुझे एक आंसर मिल जाएगा। अगेन इसी फंक्शन के डोमेन में से मैं कोई नंबर x की जगह पे फंक्शन में पुट करूंगा बीटा, मतलब एक बार अल्फा पुट कर दिया, बीटा पुट कर दिया, अगेन मुझे एक आंसर मिलेगा। अगर ये दोनों बार आंसर सेम आ रहे होंगे, तभी तो मैंने इक्वल रखा है, यस और नो। अगर ये दोनों बार आंसर सेम आ रहे होंगे तो ये तभी पॉसिबल होगा जब इनके इनपुट करने वाले नंबर्स जो कि डोमेन में से थे वो भी सेम हो। आउटपुट सेम होगा तो इनपुट भी सेम होना चाहिए। ऑल्सो अगर आउटपुट सेम नहीं है तो इनपुट भी सेम नहीं होंगे। बात समझ आ रही है? यानी अगर आउटपुट सेम है तो इनपुट सेम, आउटपुट सेम नहीं है तो इनपुट भी सेम नहीं होंगे। कन्वर्स भी कह सकते हैं, मतलब अगर इनपुट सेम होंगे तो आउटपुट भी सेम है तो फंक्शन वन वन है। समझे? एग्जाम्पल लेते हैं बेटर वे में आपको समझाने के लिए। मतलब हम एग्जाम्पल लिखेंगे और देखेंगे भाई कौन सा फंक्शन वन वन है कौन सा नहीं है, इस तरीके से हम एग्जाम्पल लिख रहे होंगे, ठीक है। मैं मान लेता हूं कोई इन जनरल मैंने फंक्शन लिया f जो कि डिफाइंड है रियल नंबर से, रियल नंबर पे, और सपोज एफ एक्स ले लिया मैंने एक्स स्क्वायर, ये फर्स्ट एग्जाम्पल लिख रहा हूं मैं, आप नोट करना। अगर मैं x की जगह पे इसमें फाइव पुट करूं, मैं कुछ भी सोच सकते हो, तो जो मैं फाइव पुट कर रहा हूं वो इनपुट है जो कि डोमेन यानी रियल नंबर में से है।
आंसर आएगा फाइव का स्क्वायर यानी पच्चीस। अगर डोमेन यानी रियल नंबर, ये रहा डोमेन वाला, दोनों सेम भी हो सकते हैं, पता होगा तुम्हें, ऐसा कुछ नहीं है कि आप सोचो कि सर आपने यहाँ पर ए और बी बताया था तो ए का मतलब आर हो गया, बी का मतलब भी आर हो गया, दोनों सेम कैसे हो गए? हाँ हो सकते हैं सेम, डिफरेंट भी हो सकते हैं। मैंने डेफिनेशन ऐसी ली है कि दोनों सेम लिए हैं मैंने, डेफिनेशन मतलब आर से आर में डिफाइंड है। अगर मैं इनपुट माइनस फाइव करूंगा ना बच्चों, तो एक्स की जगह माइनस फाइव रखा है, ध्यान रखना, ब्रैकेट लगाना पड़ेगा, माइनस फाइव का स्क्वायर यानी फिर से पच्चीस। आंसर यानी आउटपुट सेम आ रहा है ना, तो हम नोट कर पा रहे हैं कि आउटपुट कहां पे, इनपुट फाइव पे फंक्शन एफ का और इनपुट माइनस फाइव पे फंक्शन एफ का आउटपुट सेम है, but input same output same है, इनपुट सेम नहीं है, तो फिर ये फंक्शन एफ वन वन नहीं है, this is not one one. समझ आया? ठीक है, अब एक एग्जांपल लेते हैं जहां पर फंक्शन को हम वन वन बनाएंगे, वो भी देख लेते हैं। सेलेक्ट हुआ, मैंने फंक्शन को ऐसे डिफाइंड किया नेचुरल नंबर पे, यानी इसका इनपुट हमेशा नेचुरल नंबर में से ही आएगा जो भी फंक्शन लिखूंगा। इनफैक्ट अगर मैं सेम फंक्शन पे लिख लूं, सेम फंक्शन तुमसे पूछूंगा मैं, अच्छा मैंने यहां पर एग्जांपल फाइव पुट करके दिखाया, आप दुनिया भर के रियल नंबर सोच सकते हो, मतलब इंटीग्रल में सोचो चाहे अदरवाइज भी, बस वो प्लस माइनस का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पर सेवन पुट कर दूं या माइनस सेवन पुट कर दूं, आंसर सेम है। Four minus four answer same है, ten minus ten answer same है, समझ रहे हो? अब इसमें देखो, जब इनपुट करोगे तो सिर्फ इंटी नेचुरल नंबर इनपुट करोगे, यानी वन से कहानी शुरू होगी। वन पुट करोगे तो आंसर वन आएगा। अब और क्या पुट करोगे कि आंसर वन आए? मेरा क्वेश्चन समझे? सुनो यहां पर, इसमें वापस आओ। अगर मैं फिफ्टीन पुट करूं तो आंसर 225 आएगा। और क्या पुट करूं कि आंसर 225 आए, तो माइनस फिफ्टीन इसमें, यस और नो। अगर मैं टेन पुट करूंगा तो आंसर हंड्रेड आएगा। और क्या पुट करूं कि आंसर फिर से हंड्रेड आ जाए, माइनस टेन। तो दिख रहा है ना, आंसर सेम आ रहा है, output same but input different है ना, तो फिर ये वन वन फंक्शन नहीं है। इसमें क्या पूछा मैंने कि मैंने वन पुट कर दिया, आंसर तो वन स्क्वायर यानी वन आ गया। अब मुझे ये बताओ और क्या पुट करूं कि फिर से आंसर वन आ जाए। ध्यान रखना नेचुरल नंबर, माइनस वन मत बोल देना। चलो कुछ और पुट करते हैं, जैसे मैंने थ्री पुट कर दिया, थ्री, आंसर नाइन आ गया। और क्या पुट करूं कि आंसर नाइन आ जाए? अरे डेफिनेशन देखना, नेचुरल नंबर से डिफाइन हो रहा है डेफिनेशन। डोमेन तो वन टू थ्री से स्टार्ट होगा। Are you getting me? Four put करो, आंसर सिक्सटीन आएगा। और कौन सा नेचुरल नंबर पुट करूं कि आंसर सिक्सटीन आ जाए? कुछ सोच पा रहे हो? सोच पा रहे हो तो बता दो भाई, तुम तो ऐसे से कर रहे हो। सिक्सटीन लाने के लिए हम इनपुट में सिर्फ फोर डाल सकते हैं from the domain N, that is set of natural number, और कुछ नहीं डाल सकते। समझ आ रहा है मैं क्या बता रहा हूं? तो बेसिकली यहां पर अगर आप इस कंडीशन को देख रहे होंगे, सेकंड वाली कंडीशन, कि अल्फा, यानी जैसे मैंने मैंने वन पुट करके देखा, टू पुट करके देखा, थ्री पुट करके देखा, तो एक नया आंसर आ रहा है ना, वो नया आंसर अब और दोबारा कभी आएगा ही नहीं किसी और वैल्यू बीटा के लिए। तो ना तो आउटपुट इक्वल होंगे और ना ही इनपुट इक्वल होंगे। Are you getting me? जैसे मान लो मैंने एफ टू निकाला, आंसर फोर आ गया, एफ थ्री निकाला, आंसर नाइन आ गया। तो मैंने एफ टू और एफ थ्री निकाला, इसमें याद रखना डोमेन नेचुरल नंबर है, कहीं तुम माइनस टू या माइनस थ्री पुट करके देखने लगो। एफ टू निकाला और एफ थ्री निकाला, इसका फोर आया, इसका नाइन आया, सही बोल रहा हूं? मुझे पता है फोर और नाइन इक्वल नहीं है, मतलब एफ टू और एफ थ्री इक्वल नहीं है, मतलब टू और थ्री भी इक्वल नहीं है। आउटपुट सेम नहीं है, इनपुट भी सेम नहीं है। तो फिर ये फंक्शन क्या हो गया? वन वन हुआ या नहीं हुआ? हाँ, अरे पागलो, वन वन होने की कंडीशंस ये फॉलो हो जाए या फिर ये फॉलो हो जाए, ये फॉलो नहीं हो रहा है, तो ये फंक्शन क्या है? This is one one.
यस और नो? जैसे अभी एक भाई साहब बता रहे थे मुझे, मान लो यहां पर मैंने एफ थ्री पुट किया, आंसर तो नाइन आया। अब कोई बोल रहा था सर माइनस थ्री पुट कर लो, फिर से नाइन आ गया। आउटपुट सेम, इनपुट डिफरेंट है, है ना? तो अब तुम बोलोगे नोट वन वन, बट रुको, इनपुट थ्री है, डोमेन में से है, इनपुट माइनस थ्री है, डोमेन में से है, तो तुमने चेक ही गलत किया है, समझ गए? तो चेक गलत करोगे तो आंसर भी गलत ही लिखोगे। अभी फिलहाल सही लिखा हुआ है, पल्ले पड़ा कुछ? ठीक है। वन वन फंक्शन का मतलब समझ में आया? एक और फंक्शन है ऑन टू फंक्शन। ये दो चीजें आप चैप्टर वन में डिटेल में पढ़ेंगे, हालांकि मैं तो यही पढ़ा रहा हूं, तो चैप्टर वन में भी पढ़ाऊंगा और इसके ऊपर क्वेश्चन हम कर रहे होंगे अलग अलग टाइप के। जैसे दो क्वेश्चन मैंने अभी करा दिया, आप ऐसे समझ लो। ऑन टू फंक्शन, कोई भी फंक्शन आपके पास गिवन है, जैसे मैंने लिख दिया y equal to f x. Basic condition समझना ध्यान से, सिंपल बेसिक कंडीशन क्या है, किसी भी फंक्शन का रेंज और कोडोमेन जब एग्जैक्टली इक्वल हो जाए तो वो फंक्शन ऑन टू फंक्शन बन जाएगा। कुछ देर पहले मैंने यहां बताया था कि जो ये कोडोमेन है और रेंज में कुछ रिलेशन बताया था कि रेंज और कोडोमेन या तो बिल्कुल इक्वल होंगे या फिर रेंज कोडोमेन का सबसेट होगा, यही बताया था मैंने। तो जब रेंज और कोडोमेन एग्जैक्टली इक्वल हो जाएंगे किसी फंक्शन के डेफिनेशन के हिसाब से, तो उस फंक्शन को हम क्या बोलेंगे? ऑन टू। इसको चेक करते हैं जरा, ये नीचे वाले लल्लू को, ऊपर वाले को भी चेक कर लेंगे, इसी को देख लो फिलहाल। इसमें हम इनपुट शुरू करेंगे तो नेचुरल नंबर से शुरू करेंगे, यानी वन से शुरू करेंगे। ध्यान से सुनना, अगर कहोगे तो लिख देंगे, चलो लिखते हैं जरा। इनपुट यानी डोमेन, मैं जानबूझ के इनपुट लिख रहा हूं, तो इनपुट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे कुछ भी डाल सकते हैं बेटा, इनपुट तो कुछ भी डाल सकते हैं, बस वन से शुरू होना चाहिए, नेचुरल नंबर होना चाहिए। लेकिन मुन्ना जी आउटपुट क्या मिलेगा तुम्हें डेफिनेशन के हिसाब से? वन पुट करोगे तो वन, टू पुट करोगे तो फोर, थ्री पुट करोगे तो नाइन, फोर पुट करोगे तो सिक्सटीन, फाइव पुट करोगे ट्वेंटी फाइव। समझ रहे हो? ये आउटपुट है, मतलब ये क्या है? रेंज। और कोडोमेन क्या है? Natural number one two three four five six. Yes और नो? रेंज और कोडोमेन इक्वल नहीं है, तो ये function on to on to है कि नहीं? नहीं है। गुड, समझ आया कि नहीं आया? लिख देता हूं कंक्लूजन नीचे शॉर्ट फॉर्म में, इसको ऊपर सरकाते हैं जरा। ये जो फर्स्ट एग्जाम्पल है इसके बारे में सोच के रखो, तुमसे पूछने वाला हूं, जब पूछूंगा तब जवाब देना है, अभी नहीं।
Also range यहां पर हमने क्या बताया, क्या आ रहा था, 1 4 9 25 and so on, which is not equal to n। और ये कौन से वाला n है, कोडोमेन वाला n। देखो आपके डोमेन में भी तो n है, यहाँ डोमेन और कोडोमेन दोनों सेम ही तो है। तो मैंने जानबूझ के इस n के लिए, सॉरी, जानबूझ के लिए इस बाद वाले n के लिए स्पेशल स्पेसिफाई करके लिख दिया कि कोडोमेन वाले n की बात कर रहा हूं, कहीं तुम इस वाले n को लेके बैठे रहो, समझ गए। तो रेंज और कोडोमेन इक्वल नहीं है, तो फिर ये क्लियर हो गया कि ये वाला फंक्शन वन वन तो है लेकिन क्या नहीं है, this is not onto. बात समझ आ रही है? वन वन है लेकिन ऑन टू नहीं है। हम इन दोनों के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं जानना जरूरी है। बट मीन वाइल ये बताओ, ये राजा जी ऑन टू है कि नहीं है? रीजन पूछूंगा। ऊपर वाला फर्स्ट एग्जांपल, ये ऑन टू है कि नहीं है? इसका कोडोमेन रियल नंबर है पहले का, और रेंज क्या आएगा? Non negative real number. यहां पर डोमेन रियल है तो इनपुट में तो कुछ भी डाल सकते हो, नेगेटिव पॉजिटिव जीरो, लेकिन आंसर हमेशा इसके हिसाब से आएगा, एक्स स्क्वायर के हिसाब से, तो आंसर तो कभी नेगेटिव आएगा ही नहीं भाई। नेगेटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव, जीरो का स्क्वायर जीरो, पॉजिटिव का स्क्वायर पॉजिटिव, तो आंसर कभी भी नेगेटिव नहीं आएगा। तो रेंज क्या बना? नॉन नेगेटिव रियल नंबर, ऐसे बोलेंगे, समझ गए? Non negative real number. और कोडोमेन क्या है? तो यहां पर रीजन मैंने क्या बताया कि इसका जो रेंज आएगा वो क्या आ रहा है बेटा, रेंज आएगा ये जीरो या जीरो से बड़ा कोई भी positive number, which is not equal to R. कौन सा आर? कोडोमेन वाला। तो फिर ये आपका onto, F is not onto. Clear?
अब जैसे कि मैं पूछ रहा था कि हम ये क्यों जानना चाहते थे कि ये वन वन फंक्शन क्या है, ऑन टू फंक्शन क्या है। ऑन टू फंक्शन की बेसिक बात है कि रेंज और कोडोमेन सेम होने चाहिए। वन वन फंक्शन की एक छोटी सी बात अगर आप ध्यान रखना चाहो, सुनो, यूनिक इनपुट पे यूनिक आउटपुट। यूनिक का मतलब होता है मतलब जो भी इनपुट आप कर रहे हैं वो सेम जैसा है, यूनिक, इकलौता। तो जो भी इनपुट आप कर रहे हैं उस पर उसी टाइप का, उसी के हिसाब से, फंक्शन के डेफिनेशन के हिसाब से आउटपुट मिल रहा होगा। वो आउटपुट दोबारा नहीं मिलेगा किसी और इनपुट के लिए, डिफरेंट इनपुट के लिए नहीं मिलेगा। समझ रहे हो? जिस इनपुट पे आउटपुट जो भी मिल गया वो आउटपुट दोबारा किसी और इनपुट वैल्यू पे नहीं मिलेगा। तभी तो बोला मैंने unique input unique output, one input पे one special output, one special input पे one special output, one one function, इसलिए बोलते हैं इसको one one, one special input पे वन स्पेशल आउटपुट। समझ रहे हो मेरी बातें? ये जो फंक्शन हम लिख रहे थे यहां पर, जो कि वन वन नहीं था, तो ये क्या था? ये था many one function. Many one मतलब अलग अलग, मैनी मतलब एक से ज्यादा, अलग अलग इनपुट पे वन यानी सेम आउटपुट मिल रहे थे। देखो ना, अलग अलग इनपुट फाइव और माइनस फाइव मैंने एग्जांपल लिया हुआ है, तो अलग अलग यानी मैनी इनपुट पे वन आउटपुट यानी सेम यानी पच्चीस वाला आउटपुट मिल रहा था, जो एग्जांपल मैंने लिया। Are you getting me? ये घटना इसमें तो नहीं घटी। मैनी इनपुट पे सेम आउटपुट अगर निकलेगा तो मुझे बता देना। तो ये है मैनी वन फंक्शन, समझ रहे हो? अब ये बता दिया है मैंने, कहीं लिख देते हैं इसके बारे में भी कि in fact it is a many one function. कितने बच्चे ऐसे हैं जो ट्रिग्नोमेट्री में जो क्वाड्रेंट वाला खेल होता है, मतलब जैसे मैं कह दूं कि साइन फोर पाई बाई थ्री की वैल्यू बता दो, या tan seven pi upon six की वैल्यू बता दो, ऐसे और भी बड़े बड़े एंगल होते हैं, तो इनमें आप कंफर्टेबल हैं सभी लोग? जो नहीं हैं आज कंफर्टेबल होने की कोशिश करना, घर पे जाना, पुराने नोट्स निकालना और उनको देखकर बोलना तू वही है ना जिसको मैंने नहीं पढ़ा था, तो फिर से आ रहा है क्या? मैं बता रहा हूँ फिर से आ रहे हैं, जल्दी आ रहे हैं तुम्हारे सामने। कोई फंक्शन अगर वन वन फंक्शन है, कोई फंक्शन ऑन टू फंक्शन है, दोनों की कहानियां समझ आ गई आपको? ऑन टू मतलब सिंपल सी एक कहानी, रेंज और कोडोमेन सेम होने चाहिए। वन वन मतलब जिस टाइप का इनपुट दे रहे हैं उसी के हिसाब से यूनिक इनपुट यूनिक आउटपुट वाली कंडीशन बननी चाहिए। कोई भी फंक्शन अगर वन वन है एंड ऑन टू है, दो कंडीशन आ गई, दो मतलब bi, bi B I two, ठीक है।
<clears throat> If the function f is 1 1 and onto both, then it is called a bijective function. It is called a bijective function. In short, इसको डायरेक्टली हम बाइजेक्शन कह देते हैं। कंसेप्ट सुनो, इस पे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं रीजनिंग के, असर्शन रीजन में। If the function is 1 1 and onto both, then it is bijective function. या फिर मैं ऐसे कहूं कि if the function f is 1 1 and onto both, then it is a bijection. एक ही बात है। Converse, if the function is bijective function, या फिर ऐसे कहूं if the function is a bijection, then it will be surely 1 1 and onto both. True या false? If a function f is bijection, then it will be surely 1 1 and onto both. True या false? True. वही तो लिखा है बोर्ड पे, नहीं समझे? अब सुनना, if a function f is a bijection, then it may or may not be 1 1 and onto both. False. भाई दोनों होना चाहिए, दोनों में यस होना चाहिए कि भाई ये 1 1 भी है, ये ऑन टू भी है, तब बाइजेक्टिव होगा। समझ रहे हो? मैंने कहानी यहां से शुरू की, दो बार शायद ये क्वेश्चन पूछ चुका हूं कि हम ये पढ़ क्यों रहे हैं one one function onto function, इसका जवाब तो दिया नहीं मैंने। तीसरा फंक्शन और लिख दिया बाइजेक्टिव फंक्शन। अब तुम ये भी कह सकते हो सर ये बताओ ये क्यों पढ़ रहे हैं, पूछो, अरे पूछो ना, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं। If f is bijective, हम डायरेक्टली बाइजेक्शन कह देते हैं, बाइजेक्टिव फंक्शन कह देते हैं, या फिर सिर्फ बाइजेक्टिव भी कह देते हैं। ऐसे मैंने लिख दिया एफ इज बाइजेक्टिव, बस हो गया, आगे फंक्शन लगाऊंगा ही नहीं मैं। If f is bijective then only, let me write this in capital, ये ओनली कंडीशन है। ओनली किसकी कंडीशन है? मतलब अगर फंक्शन बाइजेक्टिव है तब ही, सिर्फ तभी।
इनवर्स ऑफ एफ, जिसको हम सिंबल में ऐसे लिख रहे होंगे, इनवर्स ऑफ एफ जिसको सिंबल में एफ की पावर माइनस वन ऐसे लिख रहे होंगे कि अगर फंक्शन एफ बाइजेक्टिव है then only inverse of the function f exist करेगा। बात समझ आ रही है? Super most important statement. Like मैंने चैप्टर के इंट्रोडक्शन में आपसे बात कही कि हम ये देख रहे होंगे कि किसी भी फंक्शन एफ का इनवर्स एग्जिस्ट करने की क्या कंडीशन होती है। तो हमको ये समझ में आया कि वन वन फंक्शन होना चाहिए एंड ऑन टू होना चाहिए, जिसको मैं समराइज करके डायरेक्टली ये बोल सकता हूं कि फंक्शन अगर बाइजेक्टिव होगा तो उसका inverse, inverse of the function यानी एफ इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। बात समझ आ रही है? ये आपकी नेसेसरी कंडीशन है, यानी जरूरी कंडीशन है। इसके बिना आप किसी फंक्शन के इनवर्स के एग्जिस्ट होने के बारे में बात नहीं कर सकते। एग्जिस्ट होना मतलब जो दुनिया में आएगा, लाइक like, हम सभी दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, तो जो एग्जिस्ट कर रहा है इनवर्स, उसकी कंडीशन हमने समझ ली। क्लियर है? बात समझ आ रही है? अब मुद्दा यह है कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की बात हम कर लेते हैं, क्योंकि हमको तो उसी के बारे में डिस्कशन करना है। यहां पर और कुछ रीजनिंग वाले क्वेश्चन बन सकते हैं, ध्यान से सुनना। I hope आप आंसर कर पाएंगे इसका। If a function is invertible, invertible कब होगा? जब उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। समझ रहे हो ना? If a function is invertible then it will be a bijective function. True या फॉल्स? ट्रू। दूसरी कंडीशन सुनो, दूसरा क्वेश्चन सुनो। If a function is invertible then it will be one one and onto both. True. कि a function f is non invertible then it will be one one and onto both. Non invertible बोला है मैंने, फॉल्स हो गया। लेकिन अगर ऐसे कह दूं कि function f is non invertible, function f is non invertible, inverse नहीं आएगा, then it will not be one one and onto both. अब ट्रू है, not one one and onto ऐसे बोला ना, तो अब ट्रू है। भाई इनवर्स कब नहीं आएगा? जब वन वन नहीं होगा, ऑन टू नहीं होगा, दोनों में से कोई एक भी नहीं होगा ना, तभी पंगा हो जाएगा। Are you getting me? इसको थोड़ा कंटिन्यूएशन में लिख देता हूँ, इस बात को मैं इन्वर्टिबल वाली स्टेटमेंट भी लिख देता हूँ। आ, क्या बोला है मैंने? If f is bijective then only inverse of f exists, that is F is invertible function. F is invert, invertible मतलब जिसका इनवर्स आएगा, इनवर्स एग्जिस्ट होने की एबिलिटी जिस फंक्शन में है। Clear to all? Let's discuss about trigonometric function. We have total six trigonometric function, starting with sin x, cosine x, then tangent x, and then we have uh, cosecant x, secant x, and then cotangent x. ऐसे ही हैं functions. How many of you are comfortable with their domains and range? क्योंकि इतनी बात अगर आप समझ गए हो, पिछले पेज पे हमने स्टार्टिंग ही डोमेन रेंज से की, तो आप ये समझ गए होंगे इनके बिना तो गाड़ी चलनी नहीं है। डोमेन रेंज तो आपको समझना है, तो सबको आता है डोमेन रेंज, बढ़िया, अच्छी बात है। एक बात और बता देता हूँ, इससे पहले अगर आपका मन करे तो रिकैप कर सकते हो, पांच मिनट दे दूंगा आपको मैं। यहां देखना बेटा, हमने f की बात की थी जो कि a से b में डिफाइंड है, याद है पीछे? जब इसका इनवर्स आ रहा होगा तब हम let f which is defined like this is a bijective function, तभी इनवर्स आएगा, समझ गए? और अगर मैंने बाइजेक्टिव लिखा है ना, तो ये ध्यान रखना कि इस समय ये जो b है ना, ये कोडोमेन होगा, बट ये रेंज भी है, एग्जैक्टली इक्वल है। Are you getting me? तभी तो बाइजेक्टिव बोला, क्योंकि बाइजेक्टिव में ऑन टू भी है और वन वन तो है ही। तो ये फंक्शन बाइजेक्टिव है, तो इसका जब इनवर्स हम लिखते हैं ना, क्योंकि हम लिख सकते हैं इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, फंक्शन इन्वर्टिबल है। कंडीशन समझना बेटा, अगर आप समझ पाओ तो क्या हुआ है, ये ए से बी में डिफाइंड अगर फंक्शन एफ है तो उसका इनवर्स बी से ए में हो जाएगा। जो पहले इनपुट का खेल खेल रहा था और इनपुट फंक्शन में डालते हैं तो एक आंसर यानी आउटपुट आता है, वो जो आंसर था वो इनवर्स वाले फंक्शन में अब इनपुट का काम कर रहा होगा, और ये इनपुट यहां इनवर्स वाले फंक्शन में डलने पे जो यहां आंसर आ रहा होगा वो ओरिजिनली फंक्शन का इनपुट रहा होगा। कुछ समझ रहे हो? तो डोमेन को डोमेन का रोल इंटरचेंज, समझे? ये कहानी इतनी इजी नहीं है जब हम साइन फंक्शन, टेन फंक्शन यानी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की बात करें तो, यानी उनके डेफिनेशन के हिसाब से डोमेन रेंज जब हम लिखेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का तो हमको समस्याएं आएंगी, भाई क्या वो वन वन होगा, क्या वो ऑन टू होगा, तो हमें देखना पड़ेगा। तो आज प्रॉब्लम डाल के तुम्हारे दिमाग में भेज रहा हूं, कल इनका सॉल्यूशंस करेंगे। तो आते हैं फाइनली ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की स्टार्टिंग करने। तो एक ले लेता हूं मैं, दो मिनट तीन मिनट का लेक्चर और लगेगा। मैंने फंक्शन आपका एफ एक्स लिया जो कि है साइन एक्स, ठीक है बेटा, ये साइन एक्स फंक्शन ले लिया मैंने। ध्यान रखना, नॉर्मली हम जब शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं तो सारे लेटर स्मॉल होते हैं, जैसे हम टेन एक्स लिखेंगे तो ऐसे लिखते हैं, कुछ बच्चे बाय हैबिट टी कैपिटल में ऐसे लिख रहे होते हैं, एस कैपिटल में लिख रहे होते हैं, तो मेक श्योर कि ये सब स्मॉल लेटर्स होते हैं। जैसे आप कॉस लिखो तो ऐसे लिख रहे हो, अरे भैया cos, every letter is small. आपको अगर ये लगता हो सर क्या फ़र्क पड़ता है, तो फिर मेरी बात सुन के कूड़े में डाल दो, जैसे आज तक तुमको किसी ने नहीं बताया, आगे भी कोई ना बताए। ये फंक्शन एफ लिया मैंने, कितने बच्चे इसका डोमेन जानते हैं? ऑल रियल नंबर से डिफाइंड होगा, और इसका रेंज क्या होता है? मैंने यहां पर बी लिखा है ताकि बार बार मैं इंटरवल ना लिखूं, मैं सिर्फ बी लिखूंगा। और ये रहा इंटरवल, ये इसका रेंज होता है साइन एक्स का। आपकी मेमोरी में थोड़ी सी चीजें घुसें इसके लिए बता दे रहा हूं। सेम स्टोरी कॉस एक्स के लिए होती है, उसका भी डोमेन यही रहता है रियल नंबर, और रेंज ये रहता है। मैंने रेंज को सेट बी बोला है, मैंने बोला है, तुम जब भी बी बोलोगे तो बी का मतलब बताओगे, तुम्हें ए बोलना है तो ए का मतलब बताना पड़ेगा। मतलब इस चीज को मैं डायरेक्टली यहां लिख सकता हूं, नहीं लिखा है ताकि मुझे बार बार इतना बड़ा ना बोलना पड़े कि माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल, मैं सीधा बी बोल दूंगा, समझ रहे हो? अब इसका इनवर्स, ये जो फंक्शन एफ है ना, इसका इनवर्स आएगा तो हमने अभी देखा कि ऐसा कुछ गेम चेंज हो रहा होगा, लेकिन रुको, ये फंक्शन साइन एक्स है तो इसका इनवर्स या किसी भी फंक्शन का इनवर्स तभी आएगा जब वो बाइजेक्टिव होगा, और बाइजेक्टिव तभी होगा जब वो वन वन हो एंड ऑन टू हो। ऑन टू मतलब रेंज और कोडोमेन सेम। हमने फिलहाल यहां सेट बी लिखा है, यही रेंज है और यही कोडोमेन है, तो ऑन टू का तो पंगा हमने निपटा लिया, समझ रहे हो कि नहीं? ऑन टू का पंगा तो निपटा लिया। बता देते हैं यहां पर कि range that is this it's same as, ये क्लोज ब्रैकेट है यानी स्क्वायर ब्रैकेट है, पता है ना आपको? हाँ, तो मतलब इससे तो हमको पता चल गया कि फंक्शन एफ तो ऑन टू है, तो यार इसकी कोई दिक्कत है भी नहीं मुझे। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के इनवर्स में ऑन टू वाली दिक्कत नॉर्मली हम नहीं आने देते, क्योंकि डेफिनेशन में कोडोमेन को हम रेंज के इक्वल ही रख लेते हैं, तो ठीक है, वो तो समस्या नहीं आएगी, नहीं आई। समस्या कहां से आती है, तो शुरुआत करते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे आपसे अगर मैं कहूं एफ पाई बाई सिक्स, आपका फंक्शन साइन एक्स था, याद रखना, तो एक्स की जगह तुमने रखा है पाई बाई सिक्स, इसका आंसर बता दो वन बाई टू। जिन बच्चों की आत्माएं कांपने लग रही हैं, जो सोच रहे हैं कि सर अब ये सब फिर से पढ़ना पड़ेगा, आप तो कह रहे थे एक दिन का टाइम दूंगा रिवाइज करके आना, हाँ तो ठीक है रिवाइज कर लो, अभी करा के दिखा रहा हूं, और कल से भी अगर यही करना पड़ जाए मुझे, इस बैच को इलेवेंथ बैच का नाम दे दूंगा मैं, क्लास इलेवेंथ नया बैच। समझ रहे हो? ध्यान से सुनना। आउटपुट यानी आंसर दोनों में, आउटपुट यानी आंसर दोनों में, और इनपुट क्या है दोनों जगह पे, pi by six and answer same है, आउटपुट सेम है, इनपुट डिफरेंट है। रिकॉल करिए, अगर आंसर सेम है तो इनपुट सेम, और अगर आंसर सेम नहीं है तो इनपुट भी सेम नहीं होंगे। तो भाई साहब हमारे पास इनपुट तो सेम नहीं है बट आंसर सेम है, तो फिर वन वन होने में दिक्कत तो है, यस और नो? भाई साहब मैंने तो सिर्फ दो ही इनपुट लिए हैं और आउटपुट सेम आ गया है। ये ट्रिग्नोमेट्री की दुनिया है, आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो मैं तीसरा एंगल भी लिख रहा हूं, थर्टीन पाई बाई सिक्स। आप अगर x की जगह पे ये एंगल पुट कर रहे होंगे, जिनको क्वाड्रेंट क्वाड्रेंट खेलने आता है, वो इसे two pi plus pi by six करेगा, sine two pi plus theta, कौन सा क्वाड्रेंट? फर्स्ट, और ये रहा साइन थीटा, फिर से आंसर वन बाई टू। मैंने तीन एंगल लिख लिए हैं, ऐसे तुम कितने एंगल लिख सकते हो, कितने इनपुट डाल सकते हो? इनफाइनाइट इनपुट्स। अरे दुनिया भर के इनपुट, मैं तो पॉजिटिव एंगल ले रहा हूं, तुम नेगेटिव भी लेते रहो। देखो ना, ये पाई बाई सिक्स आया, फिर यहां मिला, फिर तुम ऐसे आए, फिर यहां पर मिलेगा। Are you getting me? अरे यहां पर मिले, फिर यहां मिलेगा। अब इन दो जगह पर जब जब एंगल तुम्हें मिलते रहेंगे, आंसर वन बाय टू आता रहेगा। मैंने तो एक ही वैल्यू पकड़ी है। मान लो तुम पाई बाई फोर डाल दो, one by root two, three pi by four, फिर से वन बाई रूट टू, नहीं समझ रहे? तो दुनिया भर के सेम आंसर के लिए अलग अलग इनपुट आ रहे होंगे, सेम आंसर के लिए अलग अलग इनपुट आ रहे होंगे, तो फिर ये वन वन की प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो क्लियरली मतलब जैसे मैं सिर्फ एक रीजन भी दे दूं यहां पर कि f of this angle is equal to f of this angle, but angle मतलब इनपुट्स हैं यहां पर, x का मतलब इनपुट, अब यहां x का मतलब एंगल था क्योंकि फंक्शन ट्रिग्नोमेट्री है, तो ये जो इनपुट है this is not equal to the input of the second condition जहां पर सेम आउटपुट मिल रहा है। तो हमको ये पता चल गया कि फंक्शन f जो कि यहां sin x है, ये वन वन तो नहीं है, तो ये आ गई रुकावट। किस चीज की रुकावट? कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में जिसका इनवर्स हमको पढ़ना है तभी तो ये चैप्टर एग्जिस्ट करता है सिलेबस में और आगे इसके यूज होंगे कैलकुलस में, तो ये चैप्टर तो एग्जिस्ट करता है क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इनवर्स आएगा। मैंने पहला फंक्शन लिया और उसमें हमने रुकावट बना दी, हमने देख लिया कि रुकावट है कि ये वन वन ही नहीं है। अगर ये वन वन फंक्शन नहीं है तो फिर ये बाइजेक्टिव फंक्शन भी नहीं है, और अगर ये बाइजेक्टिव नहीं है तो फिर ये इन्वर्टिबल नहीं है, मतलब इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, हम इसको मनाएंगे, चॉकलेट देंगे, प्यार से पुचकारेंगे, तब इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, ठोक पीट के इसके इनवर्स की कंडीशन लाई जाएगी। इनवर्स की कंडीशन क्या है? किसी फंक्शन के इनवर्स की क्या कंडीशन है? तुम वन वर्ड में आंसर दे सकते हो कि फंक्शन बाइजेक्टिव होना चाहिए। मैं कहूं थोड़ा सा और एलोबरेट करो तो फिर क्या बोलोगे कि function one one and onto both होना चाहिए। बोथ वर्ड इंपॉर्टेंट है। बात समझ आ रही है? आयरनी सुनिए हमारे सिलेबस की। आयरनी मतलब क्या होता है? आयरनी का मतलब, आयरोनी इंपॉर्टेंट तो नहीं होता आयरनी का मतलब। आयरोनी मतलब दुविधा, कुछ समथिंग है ना, गूगल से पूछ लेना भाई, I R O N Y. खैर मैं इतना बड़ा अंग्रेज हो गया हूं कि मुझे अब हिंदी वर्ड नहीं आते, ये समझ लो। तो हमारे सिलेबस की आयरनी ये है बेटा, हमने इस चैप्टर में अभी यहां तक जो पढ़ा ये चैप्टर वन की चीज है, लेकिन इस पेज पे जो है वो चैप्टर वन में नहीं है, इस पेज पे जो है वो चैप्टर वन में है, इसके बाद ये चैप्टर वन में नहीं है, लेकिन इसको सीखे बिना आप इनवर्स के बारे में बात नहीं कर सकते, तो फिर चैप्टर टू कैसे पढ़ोगे?
कुछ समझे? बाइजेक्टिव फंक्शन आपके सिलेबस में नहीं है, आप जाके देख लेना सिलेबस CBSE का। चैप्टर वन में इस कंसेप्ट के बारे में पहले पढ़ाते थे कोविड से पहले, ठीक है, लेकिन अब तो नहीं है। तो बाइजेक्टिव वर्ड तुम सुनोगे ही नहीं चैप्टर वन में, जबकि सुनना चाहिए। जिस चीज को सुना ही नहीं उस चीज को हम चैप्टर टू में यूज किए बिना आगे बढ़ नहीं सकते हैं, ठीक है, एक बात। दूसरी बात, आपके बोर्ड एग्जाम में चैप्टर वन से भी ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं। देखो नॉर्मली क्वेश्चन ऐसे आने चाहिए और ऐसे आते भी हैं कि prove that the function f is one one, जैसे हमने आज एग्जांपल लिए ना कि वन वन प्रूव करो या वन वन चेक करो या ऑन टू प्रूव करो या ऑन टू चेक करो। लेकिन अगर क्वेश्चन में लिख दे कि प्रूव that या check if the function is bijective, तो तुमसे दो बातें चेक करवाना चाहता है, दो में से कौन सी बात? One one as well as onto. Are you getting me? अब सुनिए, पेपर में ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं आफ्टर कोविड, जब से डिलीट हुआ बाइजेक्टिव वर्ड चैप्टर वन से डिलीट हुआ, इनवर्स कैसे फाइंड करते हैं ये कंसेप्ट डिलीट हुआ, तब से ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं कि बाइजेक्शन प्रूव करने के लिए बोल रहा है या बाइजेक्शन चेक करने के लिए बोल रहा है। अगर बच्चे को नॉलेज है, टीचर ने बताया है चैप्टर टू में हर चीज को समझने के लिए ये बताना पड़ेगा, अगर टीचर ने बता रखा है, इस लेवल पे पढ़ा रखा है, तब उसको बाइजेक्शन का मतलब पता होगा, तब जाके वो चैप्टर वन के उस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर पाएगा। वरना बाइजेक्शन वर्ड तुम दुनिया में पहली बार सुन लो तो तुमको इसका मतलब क्या पता होगा, ठीक है। तो चैप्टर टू में लर्निंग कॉन्टिन्यूटी के लिए बाइजेक्शन पढ़ाना जरूरी है, जो कि मैंने पढ़ा दिया है, आपके सामने प्रॉब्लम क्रिएट कर दी है कि ये वन वन नहीं है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन साइन एक्स या जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन लोगे ना, सब में यही दिक्कत आएगी कि ये वन वन नहीं होंगे। इनफैक्ट ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन one one नहीं है तो कैसे फंक्शन है फिर ये? वन वन तो नहीं है, नाम बताया था मैंने, मैनी वन। तो भैया मैनी वन है या कुछ भी है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हमें इससे मतलब है कि तो वन वन नहीं है, तो वन वन कैसे बनेगा? चॉकलेट खिलाने से तो बनेगा नहीं, मैनी वन फंक्शन, ठीक है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे? तो दो काम करने हैं आपको घर पे। पहला काम, mathmission बुक में चैप्टर जीरो में आ जाइए, पेज नंबर बोल रहा हूं, सभी के पास बुक है ना? जो बच्चे बिना बुक के क्लास में आते हैं, कल से मैं नो एंट्री का बोर्ड लगाने वाला हूं बाहर।
पेज नंबर फाइव पे आएंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आपको लिखा दिखेगा, वहां पर बहुत सारी चीजें हैं जिनको आपको देखना है। I hope आपको आता भी होगा। जैसे किसी को अब यही नहीं पता है कि 60 डिग्री का मतलब क्या है तो पाई बाय थ्री, कोई पाई बाय सिक्स बोल रहा होगा तो सोच लेना भाई। तो ये भी मैंने लिख रखा है इनफैक्ट, मतलब सारी बातें हैं। अब जिनको आती हैं अच्छी बात है। अगले पेज पे आओगे टेबल है, जैसे अगर मैं कहूँ कि साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू क्या है, टेंथ का बच्चा ये बता देगा, हमने अभी यूज भी किया है। साइन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या है, ये सब चीजें है ना। तो अगले पेज पे टेबल भी आपको दिख रहा होगा टॉप में। फिर उसके नीचे आपका एक और टेबल होगा, जैसे sine pi plus theta, sine pi minus theta. हालांकि जो सेकंड टेबल है पेज नंबर सिक्स पे, उसको याद करने की जरूरत नहीं है, कंसेप्ट है वो पता होगा तुम्हें। ये क्वाड्रेंट वाला खेल तो पूरा कंसेप्ट होता है, कितना याद कर लोगे। वहां पर मैंने वन साइकिल के लिए दिया हुआ है, वन साइकिल मतलब एक पूरा चक्कर, ये होता है ना ऐसे जीरो से लेकर ये टू पाई हुआ, तो वन कंप्लीट साइकिल के लिए मैंने दे रखा है। खैर उसके नीचे फिर आपके ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फॉर्मूले वगैरह हैं, टेंथ के भी हैं और इलेवंथ वाले भी हैं। अगले पेज पे भी आपको दिख रही होंगी चीजें। पेज सेवन के बॉटम में कुछ चीजें ऐसी हैं जो मैं आपकी क्लास में ऑलरेडी मैट्रिक्स वाले चैप्टर में कुछ क्वेश्चंस कराते हुए डिस्कस कर चुका हूं। अगर आप देखेंगे तो आपको याद आ जाएगा। पेज एट के टॉप में जो टेबल है ये मेरा मेन कंसर्न है, डोमेन रेंज दिख रहा है तुम्हें। तो ट्रिगो फंक्शन साइन और कॉस, जिसकी बात मैं आज कर ही चुका हूं। अरे डोमेन रेंज तो बता ही दिया था मैंने कि साइन और कॉस का सेम ही रहेगा, तो देख लो यहां पर टेबल में भी है। अब आने वाली क्लास में अगर मैं तुमसे टेन एक्स या कॉस एक्स फंक्शन या जो भी फंक्शन होंगे इनके डोमेन या रेंज पूछूंगा और आप नहीं बता पाएंगे, मतलब आपने मेरी पहली बात नहीं मानी है। तो ये आपके ऊपर है, आप किस लेवल पे पढ़ना चाहते हो। और ध्यान रखना, मैंने आज चैप्टर स्टार्ट करने की कोशिश की है, स्टार्ट नहीं किया है। अभी चैप्टर है बहुत गहराई बाकी है। पेज नंबर 97 पे आ जाइए, ये दूसरा काम है। पहला काम इस डोमेन रेंज का टेबल ऑन पेज नंबर 8, दूसरा काम पेज 97 पे जो डिस्क्रिप्शंस लिखी हुई हैं इन चीजों को पढ़ेंगे आप इंट्रोडक्शन से स्टार्टिंग करके, और सारा कुछ पढ़ते हुए अगले पेज पे, मतलब देखो इतना कुछ बड़ा नहीं है, लेकिन पढ़ते हुए रीडिंग मार के पढ़ने का मतलब नहीं है मेरा, पढ़ के समझना है। कुछ बातें तो मैंने आज क्लास में भी डिस्कस कर ली हैं जो आप यहाँ पढ़ोगे और देखोगे अरे हाँ हाँ ठीक है सर ने बताया था, और कुछ नई बातें होंगी जिनको शायद आप समझ पाएंगे, शायद आप पढ़ के दिमाग में एनालाइज कर पाएंगे तो कुछ एनालाइज हो पाएगा 50% 90% आपके लेवल के हिसाब से, और कल वो 101% हो जाएगा। जो मैंने प्रॉब्लम क्रिएट की है ना आज की क्लास में, कौन सी प्रॉब्लम? कि ये वन वन तो नहीं है तो ये वन वन कैसे बनेगा, तो चॉकलेट देने से तो नहीं बनेगा, तो क्या कंडीशंस हम लगाएंगे, कैसे इसको मारेंगे पीटेंगे सुधारेंगे इसको, तो वो कंडीशंस आपको पढ़नी है, समझ में आ जाए तो लिटरली कह रहा हूं ये चैप्टर बिल्कुल मक्खन की तरह हो जाएगा। आप में से जिन बच्चों ने इस चैप्टर को कंप्लीट कर लिया है वो ऐसे क्वेश्चंस का आंसर मुझे बता सकते हैं। स्कूल में पढ़ लिया होगा आपने, क्या आंसर है इसका?
Pi by four. Question change कर रहा हूं, जाना स्कूल में बच्चों के साथ खिलवाड़ करना। इसका आंसर क्या होगा? मन करे क्वेश्चन को आप नोट करना, इनफैक्ट अभी क्यूआर कोड तो आप करोगे ही। इसका आंसर सही बताएंगे, इसका आंसर जो बताएगा उसी के कंसेप्ट्स कितने अच्छे हैं ये पता चलता है। ये कंसेप्ट्स आपकी एनसीईआरटी में भी हैं, जो यहाँ पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ आप एनसीईआरटी से ही पढ़ सकते हैं, बट ये है कि मैंने यहाँ प्रिसाइसली प्रेजेंट किया है। एनसीईआरटी में चीज़ों कई बार वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंड कर देते हैं, अच्छी बात है, आपके एक्सप्लेनेशन के लिए एक्सपेंड किया जाता है, लेकिन आपके ऊपर है, वहाँ से पढ़ो चाहे कहीं से भी पढ़ो। और ये कंसेप्ट भी एनसीईआरटी में है, बट ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा तुम्हें। और मैं तो एक ही फंक्शन लिख के बैठा हूं, छह फंक्शन है ना। ठीक है मुन्ना, क्यूआर कोड स्कैन कर लो।